हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों, आज हम लोग फिजिक्स के चैप्टर नंबर टू के संपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। इससे पहले हम लोग चैप्टर नंबर वन को कवर कर चुके थे, उसे अगर आप नहीं देखे होंगे तो उसे आप जरूर ही देख लीजिएगा। देखिए, इसमें जो कवर करने वाले हैं पी वाई क्यू यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस इसमें कवर करने वाले हैं, और जो है बोर्ड मॉडल क्वेश्चंस भी कवर करने वाले हैं, और इसमें जो है न्यू क्वेश्चंस भी शामिल किया गया है, ताकि बोर्ड एग्जाम अगर कहीं से भी सवाल पूछे तो आप बिल्कुल ही रेडी रहेंगे, वो हंड्रेड परसेंट कह सकते हैं। तो आप बस अंत तक जरूर देखने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि ये जो सेशन है बेहद ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, इसके चैप्टर नंबर टू के संपूर्ण ऑब्जेक्टिव को बारी बारी से देखते हैं। और आज का यहाँ पे फर्स्ट प्रश्न है कि विद्युत फ्लक्स का मात्रा क्या होता है। यहाँ पे फर्स्ट प्रश्न को देखेंगे कि विद्युत फ्लक्स का मात्रा क्या होता है, volt second, volt metre, volt और डी है टेस्ला। तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, विद्युत फ्लक्स का जो मात्रक हो जाएगा वह वोल्ट मीटर होता है, इसे भी और ई एम में लिखा जाता है, ठीक है। वोल्ट मीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बात करें, देखिए इससे रिलेटेड एक से दो प्रश्नोत्तर पूछ लिए जाते हैं। एक होता है चुंबकीय फ्लक्स और एक होता है विद्युतीय फ्लक्स। तो चुंबकीय फ्लक्स का हम बताना चाहते हैं दोस्तों, देखिए चुंबकीय फ्लक्स अगर जब भी दोस्तों का है, इसका मात्रक होता है वेबर, वेबर होता है। इसमें घबराना नहीं है कि चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक वेबर होता है या विद्युतीय फ्लक्स का मात्रक वेबर होता है। देखिए विद्युतीय फ्लक्स का जो मात्रक हो जाएगा वह वोल्ट मीटर में मापा जाता है, और चुंबकीय फ्लक्स का जो मात्रक होता है वह वेबर में मापा जाता है। अब वोल्ट किसका मात्रक होता है, तो विभव तथा विभवांतर का जो मात्रक होता है वह वोल्ट मापा जाता है, याद रखिएगा दोस्तों, वोल्ट में मापा जाता है। विभव तथा विभवांतर का जो मात्रक हो जाएगा वह वोल्ट होता है। और टेस्ला किसका मात्रक होता है, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो मात्रक होता है, यानी कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो मात्रक होता है वह टेस्ला में मापा जाता है, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाएगा। हम अधिक से अधिक इस चारों ऑप्शन को इसलिए बताने का प्रयास कर रहे हैं ताकि बोर्ड एग्जाम में अगर कहीं से भी सवाल आए तो आप हंड्रेड परसेंट रेडी रहेंगे वह आंसर देने के लिए, है ना दोस्तों। और सेशन अगर अच्छी लग, लग रही हो तो लाइक जरूर ही कर लीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे सेकेंड प्रश्न आप देखेंगे कि ठोस कोण का एसआई मात्रा क्या होता है। जो कोण होता है फिजिक्स में वह दो प्रकार का होता है, एक होता है ठोस कोण, एक होता है धन कोण। तो यहाँ पे ठोस कोण का एसआई मात्रक पूछा गया है। देखिए ठोस कोण जब भी दोस्तों कहे तो इसका मात्रक हो जाएगा स्टेरेडियन, और वहीं अगर धन कोण का मान ए, मात्रक है तो वह रेडियन में मापा जाता है, याद रखें। रेडियन धन कोण का एसआई मात्रक रेडियन होता है और ठोस कोण का एसआई जो मात्रक होता है वह स्टेरेडियन होता है। और वेबर किसका मात्रक होता है, तो हम लोग अभी ही जाने हैं कि चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक वेबर होता है। और एम्पियर किसका मात्रक होता है, तो वह धारा का मात्रक होता है, यानी कि विद्युत धारा का जो मात्रक होता है वह एम्पियर में मापा जाता है, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जिस भी क्वेश्चन पे आपको डाउट हो तो आप कमेंट करने का ज़रूर ही प्रयास कीजिएगा, क्योंकि हम चाहते हैं कि आपको हंड्रेड परसेंट जो है आपकी तैयारी को मजबूत किया जाए, ठीक है। जहाँ भी अगर समझ में नहीं आए तो कमेंट करने का प्रयास कीजिएगा, और हम ताकि जो है हम अगले वीडियो में जो है आपको संपूर्ण अच्छे से समझा सकें। अगर इसमें हम हंड्रेड परसेंट समझाने का प्रयास करेंगे और आपको हंड्रेड परसेंट आ भी जाएगा दोस्तों। अगर नहीं भी आता है तो आप कमेंट जरूर ही करने का प्रयास कीजिएगा। और देखिए यहाँ पे लिखा गया कि आवेश वितरण से क्या होता है, ऊर्जा का ह्रास होता है या ऊर्जा की वृद्धि होती है या ऊर्जा से ऊर्जा का मान नियत रहता है, और डी है कोई नहीं। जब भी दोस्तों आवेश का बात किया जाए तो यहाँ पे थोड़ा सा आवेश के बारे में थोड़ा बताने का प्रयास करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट याद आएगा आवेश के बारे में। देखिए आवेश का जो मात्रक होता है वह कूलम में मापा जाता है, और आवेश का जो विमीय सूत्र होता है वह ए टी या आई टी होता है। आवेश का विमीय सूत्र ए टी या आई टी होता है। और आवेश पर जो, जो चार्ज रहता है यानी कि आवेश का जो मान होता है वह एक दशमलव छः गुने दस के पार माइनस उन्नीस कूलम होता है, याद रखिएगा माइनस उन्नीस कूलम, जो कि प्लस माइनस प्रोटॉन के लिए प्लस और माइनस जो है इलेक्ट्रॉन के लिए मापा जाता है। तो आवेश का खेल खत्म हो गया। और आवेश वितरण से क्या होता है तो ऊर्जा का जो है यानी कि जो एनर्जी होती है वह डिक्रीज करने लगती है, यानी कि ऊर्जा का जो है वह हानि होने लगती है, यानी कि ह्रास हो जाती है। ऊर्जा का जो है वह ह्रास होता है, यानी कि इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर ए जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे फोर्थ नंबर प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसको हम लोग बहुत ही आसानी से समझने वाले हैं कि यदि कई संधारित्र उपलब्ध हो तो उनके समूहन से उच्चतम धारिता प्राप्त करने के लिए उन्हें जोड़ना चाहिए। जब भी दोस्तों संधारित्र की बात किया जाए यानी कि कैपेसिटर की बात किया जाए तो यहाँ पे ऑप्शन आप देख सकते हैं कि श्रेणी क्रम, समांतर क्रम, मिश्रित क्रम और डी है इनमें से को नहीं। देखिए श्रेणी क्रम के लिए जो सूत्र होता है एक बटा सी बराबर हो जाता है एक बटा सी वन प्लस में एक बटा सी टू और, और डैश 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 एक बटा सी एन तक ले होता है, ठीक है, सी एन तक ले, ठीक, ये श्रेणी क्रम के लिए। और यहाँ पे पूछा गया उच्चतम धारिता किसको प्राप्त करने के लिए इन्हें जोड़ना चाहिए। मान लीजिए अगर सी वन का मान दिया गया है दो और सी टू का मान दिया गया है दो, ठीक, तो हम लोग इसको हम लोग बाटा का जोड़ करेंगे तो इसको थोड़ा सा मिटाने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे हम लिख लेंगे सी वन का मान दिया गया है टू और सी टू का मान दिया गया है तीन, ए, दो, ठीक है। तो यहाँ पे एक बटा सी ये श्रेणी क्रम के लिए हम लोग अभी ज्ञात करेंगे कि किसमें जो है मान को जो है अधिकतम होगा, तो एक बटा टू और प्लस में एक बटा टू हो जाएगा। जब लघुत्तम लेंगे तो ये तो दो बटा दो हो जाएगा, ठीक है। जब काटेंगे तो इसका मान आता है एक, श्रेणी क्रम में, में इसका मान आता है एक। और वहीं समानांतर क्रम में जब हम लोग जोड़ते हैं तो देखिए समानांतर क्रम में सी सी डैश बराबर हो जाएगा C one plus C two होता है, C one plus C two होता है समांतर क्रम में। तो अगर दो प्लस दो करेंगे, सी वन का मान दिया गया है दो और सी टू का भी मान दिया गया है दो, तो इसका हम लोग जोड़ते हैं तो चार आता है। देखिए श्रेणी क्रम में इसका मान आता है एक और समांतर क्रम में इसका मान आता है चार। तो हम यहाँ पे मिश्रित क्रम में क्यों नहीं लेंगे, क्योंकि श्रेणी क्रम से थोड़ा सा ज़्यादा होता है मिश्रित क्रम में, लेकिन समांतर क्रम में सबसे ज़्यादा इसका मान होता है। तो हम आसानी से कह सकते हैं कि इन्हें जो है समांतर क्रम में जोड़ना चाहिए। तो हम लोग यहाँ पे हम लोग ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं इस प्रश्न में आपको कहीं से डाउट नहीं हुआ होगा और आप जो है आसानी से बना पाए होंगे। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है कि श्रेणी क्रम के लिए जो है सूत्र बताइए, तो इसका सूत्र ये होता है सी एक बटा सी वन प्लस एक बटा सी टू और डैश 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 एक बटा सी एन होता है ये श्रेणी क्रम के लिए, ठीक है। और वहीं अगर समांतर क्रम के लिए कहे तो एक बटा सॉरी सी वन प्लस में C two dash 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 और यहाँ पे प्लस में सी एन तक ले होता है, ठीक है। ये समान समांतर क्रम के लिए हो जाएगा और ये जो है श्रेणी क्रम के लिए ये सूत्र होता है। आप आसानी से ज्ञात कर सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों नेक्स्ट ना प्रश्न कवर करते हैं। इसका जो पीडीएफ है, पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन होते हैं तो ही मिल पाएगा दोस्तों। पीडीएफ जो है टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होते हैं तो ही आप इसको डाउनलोड करके अपनी प्रैक्टिस को मजबूत कर सकते हैं। ये सेशन देख लीजिए, उसके बाद जो है आप टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए और ये पीडीएफ डाउनलोड करके और खुद से ही पहले प्रैक्टिस करें, उसके बाद अगर नहीं आता है तो वीडियो आकर देख लें दोस्तों, ठीक है। वैसे आंसर की के साथ हम आपको पीडीएफ दे देंगे, है ना दोस्तों। और अधिक समझने के लिए आप जो है वीडियो को एक से दो बार देख लीजिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट या, याद हो जाएगा, ठीक है। और इसका जो, जो टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, में आपको मिल जाएगा, या यानी कि इसी वीडियो के नीचे आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक। तो यहाँ पे प्रश्न है कि संधारित्रों के समांतर संयोजन में जो राशि प्रत्येक के संधारित्र में समान रहती है वह क्या हो जाएगी। देखिए इसका जो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, यानी कि प्रत्येक, यहाँ पे देखिए प्रत्येक संधारित्र में के समान रहती है, तो समान किस कौन सा रहती है राशि, तो वह हो जाएगी ऑप्शन नंबर सी, यानी कि विभवांतर जो है वो हमेशा समान ही रहती है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए आवेश का मात्रा कूलम होता है, ऊर्जा का मात्रा क्या होता है तो किलोवाट घंटा होता है, ये सबसे बड़ा मात्रक होता है किलोवाट घंटा, और प्लस में जूल भी इसका मात्रक होता है, जो कि ऊर्जा को जूल में भी मापा जाता है। और धारिता का मात्रक फैराड होता है, एफ से सूचित करते हैं, या इसे फैराडे भी लिखा जाता है। धारिता का मात्रक फैराडे मतलब लिख, लिख सकते हैं, तो इसका मात्रक फैराड भी होता है, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और विभवांतर तथा विभव का मात्रक वोल्ट होता है, यह भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। हम अधिक से अधिक इसलिए बताने का प्रयास करें ताकि कहीं से भी प्रश्न आए अब बिल्कुल ही आप जो है हंड्रेड परसेंट रेडी रहेंगे। और यहाँ पे सिक्स नंबर प्रश्न की एक वैद्युत द्विध्रुव एक पृष्ठ से घिरा हुआ है, तो पृष्ठ पर कुल विद्युतीय फ्लक्स का मान कितना होता है? देखिए यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा सिक्स का, वह शून्य ही हो जाता है दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बी जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि आवेशित गोलीय चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र होता है। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि आवेशित गोलीय चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र का मान कितना होता है। ये प्रश्न उत्तर पाँच नंबर में सिद्ध करने में पूछा जाता है। तो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव में भी बार बार पूछ, कुछ क्वेश्चन जो है पूछा जाता है और सिद्ध करने में भी ये प्रश्नोत्तर आता है पाँच नंबर में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सेवेंथ का, वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सिग्मा अपन जो है एप्सिलॉन not होता है, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे आठवां नंबर प्रश्न है कि किसी गोलीय पृष्ठ के अंदर प्लस से क्यू आवेश रख दिया जाए तो संपूर्ण पृष्ठ से निकलने वाला विद्युत फ्लक्स का मान जो है कितना होता है। ये अगर बोर्ड एग्जाम अगर भारी एग्जाम अगर पूछा जाए, यानी कि हार्ड अगर एग्जाम लेता है तो ये प्रश्नोत्तर बार बार हार्ड एग्जाम में ये प्रश्नोत्तर हंड्रेड परसेंट रहता ही है, और हार्ड एग्जाम रहता है तो, नहीं तो ये प्रश्नोत्तर ए, अगर हल्का अगर बोर्ड एग्जाम अगर परीक्षा लेता है तो ये प्रश्नोत्तर बाई चांस पूछा जाता है। अगर हार्ड लेगा तो ये प्रश्नोत्तर हर साल, मतलब अगर हार्ड लेगा तो ये प्रश्नोत्तर रहता ही रहता है। आपको वही कराया जाएगा जो आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, तो देखिए आठ का राइट आंसर हो जाएगा वह होता है क्यू अपॉन एप्सिलॉन not होता है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। इसका जो PDF है आपको टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन होते हैं तो आपको मिल जाएगा, है ना दोस्तों। और यहाँ पर देखिए कि निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक वोल्ट प्रति मीटर होता है। वोल्ट प्रति मीटर किसका मात्रक होता है? वोल्ट प्रति मीटर। तो क्या विद्युतीय फ्लक्स, विद्युत विभव, विद्युत धारिता या विद्युत क्षेत्र? देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, देखिए यहाँ पे किस राशि का जो है मात्रक वोल्ट प्रति मीटर होता है, यानी कि इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं वोल्ट प्रति मीटर, यानी कि इसको इन्वर्स में भी लिख सकते हैं। देखिए इसका जो नाइन का राइट आंसर हो जाएगा विद्युत क्षेत्र, विद्युतीय क्षेत्र का जो है वह मात्रक वोल्ट प्रति मीटर होता है, नहीं तो विद्युतीय फ्लक्स का वोल्ट मीटर होता है, और विद्युत विभव का जो मात्रक होता है वह वोल्ट होता है, और विद्युत धारिता का मात्रक फैराड होता है, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। और इनमें से कौन विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होता है? देखिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक टेस्ला भी होता है, टेस्ला, टेस्ला भी होता है, और इसका यहाँ पे सीधे इसका मान दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्षेत्र के तीव्रता का मात्रक यहाँ पे बताना है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो वह हो जाएगा यहाँ पे दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर न्यूटन प्रति कूलम, न्यूटन प्रति कूलम होता है, यानी कि न्यूटन कूलम इनवर्स, यहाँ पे इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर डी। कूलम किसका मात्रक होता है तो आवेश का, न्यूटन किसका मात्रक होता है तो वह बल का मात्रक न्यूटन होता है, और वोल्ट जो होता है विभव तथा विभवांतर का मात्रक होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। डी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं यहाँ तक जो सेशन है आप सभी को अच्छी लग रही होंगी, और लग रही होंगी तो एक लाइक जरूर ही कीजिएगा दोस्तों, और लास्ट में जरूर कमेंट कीजिएगा कि ये सेशन आपको कैसा लगा दोस्तों। लास्ट में जरूर कमेंट करने का प्रयास कीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि एक बंद पृष्ठ के अंदर एक विद्युत द्विध्रुव स्थित है तो बंद पृष्ठ से निर्गत कुल विद्युत फ्लक्स का मान क्या होता है होता है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे इलेवेंथ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि शून्य हो जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बारहवां प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि यदि किसी स्थान पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता वेक्टर ई हो तो उस स्थान पर वेक्टर ए क्षेत्रफल से गुजरने वाले विद्युत फ्लक्स के फाई निम्न संबंध से ज्ञात होता है। देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बारह का वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि फाई बराबर जो होता है वह vector E cross vector A के बराबर होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, B is the right answer for this question दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है कि किसी चालक की धारिता सी का व्यंजक क्या होता है, तो सी का व्यंजक यहाँ पे चारों ऑप्शन आप देख सकते हैं कि सी बराबर क्यू अपन भी, सी बराबर भी अपन क्यू और सी बराबर क्यू भी और सी बराबर होता है क्यू स्क्वायर भी। देखिए सी धारिता के लिए क्या होता है, क्यू, देखिए क्यू बराबर होता है, यहाँ पे थोड़ा समझाने का प्रयास करेंगे। देखिए क्यू बराबर होता है सी भी, क्यू बराबर होता है सी भी, और यहाँ पे धारिता का मान अगर ज्ञात करना है तो धारिता ऐसे ही रह जाएगा और भी जो है इसके नीचे आ जाएगा, तो सी तो ऐसे ही हो जाएगा और यहाँ पे क्यू अपन भी यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग आसानी से ज्ञात कर सकते हैं कि धारिता के लिए व्यंजक क्या होता है, तो क्यू सी बराबर होता है क्यू अपन भी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तेरह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि अनंत लंबाई के आवेशित बेलनाकार चालक की अक्ष से आर दूर पे विद्युत क्षेत्र होगा। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों कि अनंत लंबाई के आवेशित बेलनाकार चालक की अक्ष से आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र होगा। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, देखिए लेमडा अपॉन क्या होता है, तो लेमडा अपॉन क्या होता है, तो होता है four pi, four pi epsilon naught R होता है। Lambda upon four pi epsilon naught यहाँ पे आर होगा, ठीक है, यहाँ पे आर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि किसी घिरे हुए बंद पृष्ठ पर विद्युतीय फ्लक्स के भीतर स्थित आवेश होता है। तो देखिए यहाँ पे प्रश्न है कि किसी घिरे हुए बंद पृष्ठ पर विद्युतीय फ्लक्स के भीतर स्थित आवेश का मान कितना होता है? तो, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह का हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि four pi, four pi epsilon naught गुना हो जाता है, फोर पाई एप्सिलॉन not गुना हो जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए प्रश्न को कि एक खोखले गोले की त्रिज्या आर मीटर तथा उस पर आवेशित क्यू कूलम है तो उसके केंद्र पर विद्युत विभव होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सोलह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि क्यू अपन क्या हो जाता है तो four pi, four pi epsilon naught R होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, C is the right answer for this question. दोस्तों अगर चैनल पर अगर नए जुड़े हों तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को जो है लाइक जरूर ही कर लीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है कि किसी विद्युतीय क्षेत्र में चालक को रखने पर उसके अंदर विद्युतीय क्षेत्र का मान क्या होता है। मान लीजिए ये विद्युतीय क्षेत्र है, इसमें अगर चालक अगर रखा जाए तो विद्युतीय क्षेत्र का मान क्या हो जाता है, तो इसका जो मान हो जाता है वह जानते हैं दोस्तों, अगर चालक रखते हैं तो ये शून्य हो जाता है, ठीक है, और अचालक रहते हैं तो इसके मान को बढ़ने लगता है, तो इसका मान जो है शून्य हो जाता है, चालक अगर रखते हैं तो शून्य हो जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है गॉस के नियमानुसार, गॉस का नियम क्या कहता है, तो फाई ई बराबर क्या होता है क्यू अपन एप्सिलॉन not, यानी कि एक बटा एप्सिलॉन not गुना के बराबर होता है। तो इसको हम लोग इस प्रकार से लिख सकते हैं, फाई ई बराबर हो जाता है क्यू इंटू एक बटा एप्सिलॉन not गुना, ठीक है, एप्सिलॉन not गुना भी लिख सकते हैं इस प्रकार से। जब एक से गुना करते हैं तो ये इस प्रकार से आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे किस ऑप्शन में है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ चला जाएगा, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा। कहीं भी आपको डाउट हो किसी भी प्रश्न में तो आप कमेंट जरूर ही करने का प्रयास कीजिएगा, वैसे हम हंड्रेड परसेंट समझाने का प्रयास करेंगे ताकि आपको हंड्रेड परसेंट याद हो जाए दोस्तों इसी सेशन में ही। और यहाँ पे प्रश्न है कि जब संधारित्र के के परावैद्युत स्थिरांक का माध्यम है तो हवा के अपेक्षा उसकी धारिता क्या होती है। देखिए यहाँ पे क्या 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 कहा गया है कि जब संधारित्रों में के परावैद्युत स्थिरांक का माध्यम है तो हवा की अपेक्षा उसकी धारिता में क्या परिवर्तन हो जाएगी, यानी कि हवा की हवा की अपेक्षा उसकी धारिता क्या होगी। तो जब भी दोस्तों इस प्रकार से क्वेश्चन रहेगा तो ये के गुनी बढ़ जाए, के गुनी जो है वह बढ़ती है, के गुना जो है वह बढ़ जाती है। इसका राइट आंसर आंसर हो जाए हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे प्रश्न है कि आवेश खोखले गोलीय चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान कितनी होती है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा? तो हम लोग अभी ही देखे थे कि अगर चालक के अंदर अगर रहता है तो इसकी तीव्रता जो है शून्य हो जाती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। डी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number D. D is the right answer for this question. PDF के लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन होते हैं तो आपको पीडीएफ मिल जाएगा। इसी वीडियो के नीचे जो है टेलीग्राम ग्रुप का जो है लिंक दिया रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे प्रश्न है कि किसी संधारित्र की धारता का मात्रक क्या होता है? तो बहुत पहले हम लोग जो है कवर कर लिए थे कि धारता का मात्रक क्या होता है। देखिए यहाँ पे वोल्ट किसका मात्रक होता है? तो विभव तथा विभवांतर का जो मात्रक होता है वह वोल्ट में मापा जाता है। और न्यूटन किसका मात्रक होता है? तो वह बल का मात्रक न्यूटन होता है। फराड किसका मात्रक होता है? तो धारता का मात्रक फराड होता है, जो कि इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। एम्पियर जो है तो होता है वह धारा यानी कि विद्युत धारा, धारा का जो मात्रक होता है वह एम्पियर में मापा जाता है, याद रखेगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि विद्युत धारता का बीमा क्या होते हैं? तो धारता का मात्रक फैराड होता है, इसलिए अधिक से अधिक बताने का प्रयास करें ताकि आपकी मानस पटल पर जो है सही प्रश्न उत्तर छप जाए, ताकि जो है आपको हमेशा के लिए याद रहे। धारता का मात्रक जो है फैराड होता है और इसकी जो बीमा होती है, बीमा यहाँ पे बताने का प्रयास करेंगे। बीमा जो होते है एम इनवर्स, एम इनवर्स से और एल के पावर माइनस टू, टी के पावर फोर और आई के स्क्वायर होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अपने दोस्तों में जरूर ही वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि वो भी दोस्तों अपनी तैयारी को जो है मजबूत कर पाए। और यहाँ पे प्रश्न है कि द्रव की एक बूंद को आवेशित करने पर उसके सिकुड़ने की प्रवृत्ति में क्या परिवर्तन होती है? क्या घटने लगती है, घट, बढ़ती है, अपरिवर्तित रहती है, डी है कोई नहीं। जब भी दोस्तों इस प्रकार से अगर क्वेश्चन रहे, देखिए मान लीजिए, मान लीजिए द्रव कहने का अर्थ है मान लीजिए पानी के बूंद कहा जाए, ठीक है। जब इसको आवेशित किया जाता है तो प्लस माइनस तो जरूर ही रहेगा। तो जब मान लीजिए अगर ए, पानी के बूंद है, जब इसको गर्म करते हैं, मान लीजिए उसको गर्म ही करते हैं, तो पानी के बूंद ये वो एकाएक जो है वह घटने लगती है, यानी कि जो है भाप बनकर उड़ने लगती है। तो हम लोग आसानी से दोस्तों कह सकते हैं कि द्रव की एक बूंद को जब आवेशित करते हैं तो उसके सिकुड़ने की प्रवृत्ति में क्या परिवर्तन होती है, तो यानी कि वह जो है घटने लगती है, याद रखिएगा घटने लगती है। तो यहाँ पे हम लोग ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएंगे, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट हो तो आप जो है डाउट जो ही करने का प्रयास कीजिएगा दोस्तों। वैसे हम हंड्रेड परसेंट समझाने का प्रयास करेंगे ताकि आपके मानस पर पटल पर जो है वह हंड्रेड परसेंट छप जाए और आप जो है अपनी तैयारी को जो है मजबूत कर पाएँ दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं यहाँ तक जो सेशन है आप सभी बहुत ही अच्छे से कवर किए होंगे और बहुत ही मज़े मज़े में सभी क्वेश्चंस को आप जो है याद करते हुए चल रहे होंगे। और यहाँ पे प्रश्न आप देख सकते हैं, कि किसी संधारित्र पर आवेशित स्थित ऊर्जा का व्यंजक, देखिए स्थिति, स्थित ऊर्जा का है या स्थिति, स्थितिज ऊर्जा का है, दोनों सेम ही होता है। तो स्थित ऊर्जा का जो है व्यंजक क्या होता है, तो यहाँ पे देखिए ऊर्जा के लिए तो ई रह, रखते हैं, बिल्कुल ही सही बात है। तो हम लोग एलेवेंथ या नाइन्थ में पढ़-, पढ़ते होंगे तो स्थितिज ऊर्जा के लिए क्या पढ़े थे, तो एक बटा टू सी भी स्क्वायर। तो यहाँ पे संधारित्र के लिए पूछा गया तो संधारित्र के लिए यहाँ पे सी और भी स्क्वायर यहाँ पे रख, रख देंगे, ठीक है। ई बराबर हो जाएगा एक बटा टू सी भी स्क्वायर। इसका राइट आंसर के, अ, देखेंगे कहाँ है, तो सी भी स्क्वायर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे देखिए पच्चीसवां नंबर प्रश्न को कि किसी वस्तु पर परावैद्युत स्थिरांक हमेशा अधिक होता है। जब भी दोस्तों इस प्रकार से अगर क्वेश्चन पूछा जाए, देखिए इससे रिलेटेड दो, एक, एक ये पूछा जाता है और इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि देखिए एक ऑप्शन में रहता है वो अगर, अगर इसको हम लोग जान लेते हैं उसके बाद उस प्रश्न को भी हम लोग मुंहजबानी कवर करेंगे। किसी वस्तु का जो है परावैद्युत स्थिरांक हमेशा अधिक होता है तो वह किससे अधिक होता है, तो वह हमेशा एक से अधिक होता है। तो वो जो प्रश्नोत्तर पूछा जाता है किसी वस्तु का परावैद्युत स्थिरांक होता है, ठीक है, तो वह ऑप्शन में दिया जाता है जीरो दशमलव एक और जीरो दशमलव पाँच और, और माइनस, और ऑप्शन नंबर मान लीजिए सी में दिया रहता है पाँच और जो है और डी में दिया रहता है मान लीजिए कि डी में दिया जाता है माइनस एक। तो हम लोग किस ऑप्शन के साथ जाएंगे, ये जीरो, ये ए में दिया गया है जीरो दशमलव एक और दो में दिया गया है, बी में दिया गया है जीरो दशमलव पाँच और सी में दिया गया है सिर्फ पाँच और डी में दिया गया है माइनस वन। तो हम लोग किस ऑप्शन के साथ जाएंगे, देखिए यहाँ पे इसी प्रश्न में कहा गया कि किसी वस्तु का परावैद्युतांक हमेशा जो है स्थिरांक हमेशा अधिक होता है तो वह एक से हमेशा अधिक होता है। तो ये जीरो दशमलव एक तो है, ये, ये जो है एक से अधिक है नहीं, जीरो दशमलव पाँच जो है एक से अधिक है नहीं, और माइनस जो एक है ये तो और इससे भी छोटा है। तो हम लोग सी के साथ जाते हैं क्योंकि ये जो है एक से अधिक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, एक से अधिक ही होता है परावैद्युत स्थिरांक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं ये यहाँ पे आप दोनों प्रश्नोत्तर को जो है आप अच्छे से कवर कर लिए होंगे, यानी कि समझ गए होंगे। और यहाँ पे प्रश्न है कि किसी भूयोजित चालक को विद्युत रोधित आवेशित चालक के निकट ले जाने पर ए, बाद वाले चालक को विद्युत धारिता का मान में क्या परिवर्तन होता है। थोड़ा सा यहाँ बताने का प्रयास करेंगे दोस्तों। ठीक है, एक तो भू भूयोजित चालक है और एक जो है आवेशित चालक है।
दोनों तो पूरा तौर से नहीं होता है कि दोनों तो बड़ियार ही है। जब एक को इसके पास ले जाएंगे तो ये ये कहेगा चलो कोई बात नहीं है, हम लोग मिल जाते हैं। तो मिल जाने के कारण जो है वह इसकी विद्युत धारिता का मान में क्या परिवर्तन होता है, वह बढ़ने लगता है। यहाँ पे घटना नहीं होता है, यहाँ पे सिर्फ जो है वह बढ़ने लगता है। यहाँ पे सीधे तौर पे कहा गया है कि किसी भूयोजित चालक को विद्युत रोधी आवेशित चालक के निकट अगर ले जाते हैं तो बाद वाले जो चालक होते हैं, मान लीजिए यही बाद वाला चालक है, इसके मान में क्या परिवर्तन होता है तो वह बढ़ने लगता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बी जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि जब समांतर पट्टी पट्टिका वायु संधारित्र की पट्टिकाओं के बीच की दूरी बढ़ती है, बढ़ने की बढ़ जाती है, तब इसकी धारिता में क्या परिवर्तन होती है। तो धारिता में क्या परिवर्तन होती है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सत्ताईस का, वह घटने लगती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बी जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि एक समांतर प्लेट संधारित्र दो परावैद्युत स्थिरांक के यहाँ पे तेल में डुबा दिया जाता है तो दोनों प्लेटों के बीच विद्युतीय धारिता के, देखिए ये जो होता है एक बटा टू के समानुपात होता है, यानी कि एक बटा टू के समानुपात होता है। तो यहाँ पे देखेंगे किस ऑप्शन में है समानुपात, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर देगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे प्रश्न आप देख सकते हैं कि विद्युत क्षेत्र वेक्टर ई बराबर होता है, तो वेक्टर ई बराबर जो हो जाएगा वह इसका राइट आंसर हो जाएगा उनतीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ये तो कोई नहीं होता है, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रा क्या होता है, तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, क्या होगा दोस्तों कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रा क्या होता है, तो वोल्ट प्रति मीटर होते हैं, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. B volt metre, sorry volt प्रति मीटर का है या वोल्ट मीटर इनवर्स का है या टेस्ला का है, ये तीनों सेम ही होता है, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे देखिए दोस्तों कि विद्युत फ्लक्स का मात्रक क्या होता है, विद्युत फ्लक्स का मात्रक वोल्ट मीटर होता है, तो वोल्ट मीटर ये तो ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, जो कि राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे विद्युतीय फ्लक्स के विद्युतीय फ्लक्स के जो है राशि होती है, यानी कि सदिश राशि होती है, अदिश राशि या बोथ या डी है कोई नहीं। तो विद्युत फ्लक्स जो होती है यह इसका राइट आंसर होगा, यह एक प्रकार की अदिश राशि होती है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि विद्युतीय फ्लक्स का मात्रा क्या होता है, देखिए विद्युतीय फ्लक्स का मात्रक जो इसका इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये होता है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वोल्ट मीटर भी होता है और न्यूटन है, कूलम इनवर्स और मीटर ए स्क्वायर भी होता है, याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ए और बी दोनों जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। इसका जो PDF है आपको टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन होते हैं तो आपका मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है टेलीग्राम ग्रुप का दोस्तों, है ना।
तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छी लगी होंगी तो लाइक जरूर ही कीजिएगा दोस्तों, और अगर चैनल से अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, और अपने दोस्तों में जरूर ही शेयर करने का प्रयास कीजिएगा ताकि वो भी दोस्तों अपनी तैयारी को जो है मजबूत कर पाए दोस्तों, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये सेशन आप सभी को अच्छी लगी होंगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नई उम्मीदें के साथ। तो हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी जो है तैयारी को मजबूत करते रहिए। अभी के इतना है दोस्तों, जय हिंद।